मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं खाना खाते समय वास्तु के किन नियमों का हमें ध्यान जरूर रखना चाहिए। इन नियमों का ध्यान लोग जाने अनजाने में नहीं रखते हैं, जिसके कारण विभिन्न प्रकार के परेशानियों का उनको अपने जीवन में सामना करना पड़ता है। बहुत सारा मेहनत करने के बाद भी मेहनत का फल नहीं मिलता। हमेशा आर्थिक तंगी घर में लगी रहती है, घर में कलह होते रहता है, बीमार रहते हैं, तरह तरह की समस्याएं रहती है। तो खाना खाते समय हमें इन दस बातों का जोर ध्यान रखना चाहिए। बहुत ही छोटी छोटी बातें हैं और इनमें से कुछ चीज़ें हो सकती है आप पहले से भी ध्यान रखते हो, तो एक एक करके पूरा सुने ताकि सभी चीज़ों की जानकारी आपको हो पाए और उसके पीछे का तर्क भी आपको पता चल पाए और अपने जीवन में आप भी इन चीज़ों का पालन कर पाएँ। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम इसी प्रकार के वीडियो अपने चैनल पर लाते रहते हैं। और जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें। आइए जानते हैं। सबसे पहले तो टूटे हुए बर्तन में कभी भी खाना नहीं खाना चाहिए, खाना नहीं बनाना चाहिए। हो सके तो किचन में भी ऐसे बर्तनों को नहीं रखना चाहिए। जिन घरों में टूटे हुए बर्तन का उपयोग होता है या टूटे हुए बर्तन पाए जाते हैं, उन घरों में हमेशा ही दरिद्री बनी रहती है, पैसे की तंगी बनी रहती है। तो आपके यहाँ भी कोई बर्तन अगर टूट जाए तो अगर वो धातु का बर्तन है तो अक्सर धातु को आप कबाड़ी में भी बेच सकते हैं और उससे नया बर्तन खरीद सकते हैं। अगर कांच का बर्तन है तो हल्का सा भी कहीं टूटा है तो उसे फेंकना ही उचित होता है। टूटे हुए बर्तन को कभी भी उपयोग में नहीं लाना चाहिए। ऐसा बर्तन उपयोग में लाने से आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। कुछ लोग अपने नौकरों को खाने के लिए टूटे बर्तनों को रख देते हैं। खुद के बर्तन जब टूट गए तो उन्हें रख दिया नौकरों को खाने के लिए। ऐसा भी नहीं करना चाहिए। आपके घर में ही वो बर्तन है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ना ही खुद खाएं, ना ही किसी को टूटे बर्तनों में खाना खिलाएं। दूसरा, ऐसी थाली में कभी भी भोजन ना करें जो थाली घूमती हो गोल गोल। आपने भी देखा होगा बहुत सारी थालियों में क्या होता है, बीच से उठ जाता है, जिसके कारण थालियां गोल गोल घूमने लगती है जब भी हम उस पर खाते हैं। तो ऐसे थालियों का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जो भी ऐसे थाली में खाता है, जिस प्रकार थाली घूम रही है उसी प्रकार उसका भाग्य भी घूमते रहता है और कभी भी उसे सफलता नहीं मिलती है जीवन में। तो ऐसे थाली का उपयोग नहीं करना चाहिए जो घूमता हो। ऐसे थालियों को बदलकर दूसरा थाली खरीद लेना चाहिए। तीसरा नियम, खाना खाते समय कभी भी थाली से खाना गिरना नहीं चाहिए। बहुत सारे लोग खाना खाते हैं और खाना बहुत सारे थालियों से गिराते भी रहते हैं। खास करके बच्चों के साथ यह समस्या होती ही है। तो बच्चों को उनके खाना ना गिराने के लिए हमें शुरू से ही प्रेरित करना चाहिए। अभी से आप सिखाएंगे तभी वो आगे जाके सीखेंगे। तो जिनके भी खाना खाते समय खाना गिरता है, एक तो खाने की बर्बादी होती है, अन्न की बर्बादी होती है। दूसरा, ऐसी मान्यता है कि उतने ही दुश्मन उसके खड़े होते हैं, तो ऐसा करने से बचना चाहिए। थाली से खाना बिल्कुल भी नहीं गिरना चाहिए, इस बात को जरूर सुनिश्चित करना चाहिए। चौथा, खाना खाते समय बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा मुंह से चप चप की आवाज आती है। वो जो चबा रहे हैं उसकी आवाज दूसरे लोग भी सुन पाते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से घर में आर्थिक तंगी आती है। दूसरा, जब भी आप ऐसा करते हैं चप चप की आवाज आती है, तो इसका अर्थ है कि आप मुंह खोलकर खाने को चबा रहे हैं, जबकि आयुर्वेद में बिल्कुल ही इसकी मनाही है। आयुर्वेद के अनुसार आपको मुख को बंद करके ही खाना चबाना चाहिए और खाने को अच्छे से चबाना चाहिए ताकि खाना अच्छे से पचे और गैस की समस्या ना हो। जो लोग खाने को मुंह खोलकर चबाते हैं और चपचप की आवाज़ आती है, उनकी गैस की भी समस्या काफ़ी रहती है। तो ऐसा करने से बचना चाहिए। वास्तुशास्त्र में भी इसे वर्जित माना गया है और आयुर्वेद में भी इसे वर्जित माना गया है। पांचवा, कभी भी थाली या फिर हाथ चाटकर खाना नहीं खाना चाहिए। अक्सर लोग स्वादिष्ट खानों को बहुत देर तक एंजॉय करना चाहते हैं तो थाली को चाटने लगते हैं बाद में या फिर हाथ को चाटने लगते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। जितना खाना चाहिए उतना जम के खाना चाहिए, लेकिन थाली या हाथ को कभी भी भूल से नहीं चाटना चाहिए। जो भी थाली या हाथ को चाटता है वो दरिद्र होता है। तो ऐसा करने से हमें बिल्कुल ही बचना चाहिए। अपने बच्चों को भी इसी प्रकार की शिक्षा देनी चाहिए। छठा, खाना खाते समय कभी भी भोजन को बर्बाद नहीं करना चाहिए, क्योंकि अन्न जो है बहुत ही मुश्किल से मिलता है। आप बहुत ही भाग्यशाली हैं जो आपको पूरा खाना मिला है। बहुत सारे लोग दुनिया में ऐसे भी हैं जिनको पूरा खाना नहीं मिल पाता है। ऐसे लोगों को ध्यान करते हुए खाने को बर्बाद हमें नहीं करना चाहिए। अगर चावल खाते हैं तो ये भी सुनिश्चित करना चाहिए कि बिल्कुल चाट पोंछ कर भी थाली में नहीं खाना चाहिए। कम से कम पांच चावल तो निश्चित तौर पर थाली में रहना ही चाहिए। ऐसा नहीं कि बिल्कुल खाना बर्बाद नहीं करना है तो बिल्कुल चाट पोंछ कर खा लिया, नहीं, ये भी वर्जित है। पांच चावल कम से कम होना चाहिए। सातवां, कभी भी बिछावन पर या बेड पर बैठकर खाना हमें नहीं खाना चाहिए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपने जांघों पे थाली को रख के या फिर बिछावन पे थाली को रख के या हाथ में थाली पकड़ के खाना खाने लगते हैं। तो ऐसा करने से हमें बचना चाहिए। जब भी आप बिछावन पे थाली रखते हैं, जब भी पूजा करने के लिए आते हैं, नहा के आते हैं, कपड़े बदलते हैं, तो पूजा करने से जाने से पहले आप अपने बिछावन में भी एक बार न एक बार जरूर सटते हैं। तो ऐसे में आपको कभी भी थाली को बिछावन पे बैठ कर नहीं खाना चाहिए। जो भी लोग बिछावन पे बैठ कर खाते हैं उनको भाग्य का साथ नहीं मिलता है।
आठवां, खाना हमेशा उत्तर या फिर पूरब दिशा में ही बैठकर खाना चाहिए। जब भी आप खाना खाने के लिए बैठें तो आपका मुख जो हो वो उत्तर दिशा में हो या फिर पूर्व दिशा में हो। दक्षिण दिशा में खाना नहीं खाना चाहिए, खास करके जिनके माता पिता जीवित हैं उनको तो बिल्कुल ही नहीं खाना चाहिए। जब भी किन्हीं की मृत्यु होती है तो उनके लड़के, जो भी बड़े लड़के होते हैं, जब भी अंतिम संस्कार की क्रियाएं करते हैं तो उनको जो खाना दिया जाता है उन दिनों में वो दक्षिण दिशा में ही दिया जाता है। दक्षिण दिशा में खाना वर्जित है, तो गलत समय में ही लोग दक्षिण दिशा में खाना खाते हैं। तो हमें सुनिश्चित जरूर करना चाहिए कि दक्षिण दिशा में खाना नहीं खाना चाहिए। और इसके अलावा पश्चिम दिशा में भी खाना नहीं खाना चाहिए बैठकर। पश्चिम दिशा में खाना खाने से लोग बीमार रहते हैं, तो इन्हीं कारणों से दक्षिण पश्चिम में खाना नहीं खाना है। उत्तर पूर्व में खाना खाना सबसे उत्तम माना जाता है। नौवां, खाना खाने से पहले स्नान कर लेना चाहिए और शौच भी कर लेना चाहिए। कभी भी खाना खाने के बाद स्नान या शौच नहीं करना चाहिए। आयुर्वेद में दोनों ही चीज़ें वर्जित है, हमारे अन्य शास्त्रों में भी इसे वर्जित माना गया है। जबकि आप जब भी स्नान करके और शौच करके खाना खाते हैं तो अच्छे से खाना खा भी पाते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग क्या करते हैं, खाना खाने के बाद जब उन्हें शौच जाना होता है तो उसके बाद जाते हैं या फिर खाना खाने के बाद स्नान करते हैं। ऐसा करने से बचना चाहिए। अगर आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहते हैं तो आपको खाना खाने से पहले इन्हीं दोनों क्रियाओं को जरूर करना चाहिए। इससे आप अच्छे से खाना भी खा पाएंगे और आप स्वस्थ भी रहेंगे। दसवां, खाना खाने से पहले हमेशा भोजन देने के लिए अपने भगवान को, जिस भगवान को भी आप मानते हैं, माँ अन्नपूर्णा देवी को या फिर हमेशा भोजन देने के लिए धन्यवाद जरूर देना चाहिए। क्योंकि हम उस दुनिया में रह रहे हैं जहाँ बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो एक समय के खाने के लिए भी तरस रहे हैं। तो ऐसे में जब हमें पूरा खाना मिल रहा है तो अपने भगवान को जरूर ही हमें धन्यवाद देना चाहिए कि भगवान, जिस प्रकार से आज आपने हमें अच्छा खाना दिया है, इसी प्रकार से जीवन भर हमारे जीवन में अच्छा खाना आप देते रहें। इस प्रकार से भगवान को जरूर धन्यवाद देना चाहिए, उसके बाद भोजन ग्रहण करना चाहिए। तो मित्रों, यहाँ पे मैंने दस नियम बताए खाना खाने के। तो इन नियमों का पालन हो सकता है कुछ आप करते भी हो, कुछ नहीं भी करते हो, कुछ नहीं जानकारी हो या कुछ जानते भी हो, तो कोई बात नहीं। मुझे उम्मीद है आप इन दसों नियमों को आज से ही जरूर पालन करेंगे और अपने परिवार के लोगों को भी पालन करवाएंगे। तो इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ फिर मिलते हैं। तब तक देखते रहिए धर्म-शिक्षा। जय माता दी।